जय श्री कृष्णा, जय श्री राम। आप सभी का स्वागत है। जन्मपत्री संबंधी जानकारी के लिए, ज्योतिष की जानकारी के लिए और पौराणिक कथाओं को श्रवण करने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। विषय है जन्मपत्री में guru जिनके तृतीय भाव में होते हैं उनके जीवन के ऊपर कैसा प्रभाव पड़ता है। शास्त्रों का मत है कि तृतीय भाव जो है वो बुध का होता है और उस स्थान में जब guru बैठ जाते हैं जाकर, तो जातक का स्वभाव कुछ कृतघ्न हो जाता है, लोभी स्वभाव हो जाता है और ऐसे जातक अपने मित्रों के साथ भी दगा करते हैं, धोखा करते हैं। तो तृतीय भाव का guru इस प्रकार के फल प्रदान करता है कि जातक कृतघ्न हो जाता है, किसी के किए हुए उपकार को नहीं मानता, स्वभाव में लोभ आ जाता है, धन लाभ के लिए जातक अनैतिक मार्ग पर भी चल पड़ता है और अपने मित्रों को भी धोखा दे देता है। धन लाभ के लिए अपने मित्रों को भी धोखा दे देता है। ऐसा तृतीय भाव के guru का जो अशुभ फल है ऐसा बताया गया है। ऐसे जातक को चाहिए कि आर्थिक समस्या में धन लाभ के लिए 12 वर्ष से कम उम्र की कन्याओं का पूजन करें, उनको मीठा खिलाएं, भोजन खिलाएं, चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लें और अष्टमी के दिन दुर्गा माता की विशेष पूजा किया करें, जिससे उनको धन लाभ होगा, आर्थिक समस्याएं जो है उनकी दूर हो जाएंगी और परिवार में सुख शांति उनके बनी रहेगी। यदि द्वितीय भाव में guru का कोई मित्र ग्रह बैठा हो तो guru का फल जो है अति शुभ हो जाएगा। जातक जो है उतना ही सुख प्राप्त करेगा, उतना ही धन लाभ प्राप्त करेगा। यदि 12वें भाव में चंद्रमा बैठा हो तो guru का अशुभ फल जातक को प्राप्त होगा। और यदि चतुर्थ भाव में शनि व बुध कोई मंदा हो रहा हो तो जातक मित्रघाती होता है और अपने कुल को दुख देने वाला होता है, अपने परिवार को दुख देने वाला होता है। तृतीय भाव में guru हो, नवम भाव में शनि हो तो ऐसा जातक अपने परिवार को, अपने कुल को तार देता है। ऐसा जातक कुल का दीपक होता है और अपने परिवार को सुख प्रदान करता है।
ऐसे जातक के स्वभाव में कुछ दृढ़ता आ जाती है, कठोरता आ जाती है, जिसके कारण जातक दूसरों पर अत्याचार करने से भी पीछे नहीं हटता। इसलिए ऐसे जातकों को चाहिए कि दूसरों के ऊपर दया करें, किसी के ऊपर अत्याचार न करें, किसी को परेशान न करें। जिन जातकों की कुंडली में 12वें भाव में चंद्रमा होता है, ऐसे जातक जो हैं चापलूस व्यक्तियों द्वारा बर्बाद होते हैं, धन हानि को प्राप्त करते हैं। जो लोग जातक की झूठी प्रशंसा करते हों, बार बार खुशामद करते हों, आगे पीछे चमचों की तरह फिरते हैं, ऐसे लोग जातक को परेशान करते हैं और धन हानि देते हैं और बर्बादी का कारण बनते हैं। इसलिए तृतीय भाव के guru वाले जातकों को खुशामद करने वालों से हमेशा दूर रहना चाहिए, चापलूसों से हमेशा दूर रहना चाहिए। चतुर्थ भाव में मंगल हो या अष्टम भाव में मंगल हो तो ऐसा मंगल बद माना गया है, जिससे जातक जो है भाग्य संबंधी परेशानियों का सामना करेगा और कष्टों का सामना करना पड़ेगा। मंगल सप्तम भाव में हो तो ऐसा जातक सरकार से विशेष लाभ प्राप्त करता है, सरकारी नौकरी प्राप्त करता है और उच्च अधिकारी की नौकरी प्राप्त करता है। सरकार से जातक को विशेष लाभ होता है और राजनीति से भी जातक लाभ प्राप्त कर सकता है। ऐसे जातक को पीला रुमाल अपने पास रखना चाहिए, जिससे guru का शुभ फल जातक को प्राप्त होगा और भाइयों और परिवार के साथ जातक जितना मिलकर रहेगा उतना सुखी जीवन जातक व्यतीत करेगा। शनि के मंदे कामों से जातक को परहेज करना चाहिए, जैसे फरेब करना, झूठ बोलना, चोरी करना, अनैतिक ढंग से धन कमाना, मांस, मदिरा और अंडे का सेवन करना, ये जो है शनि के अशुभ कार्य हैं, जिससे शनि अशुभ हो जाता है और इससे guru भी अशुभ फल जातक को प्रदान करेगा। guru के घरों में दूसरे, पांचवें, नौवें और 12वें भाव में स्थित guru के शत्रु ग्रहों का उपाय भी अवश्य कर लेना चाहिए, जिससे guru शुभ फल प्रदान करता है। अगर guru कुंडली में मंदा हो तो 31वें वर्ष में जातक जो है कष्ट का सामना करना पड़ता है, कोई भयंकर रोग जातक को परेशान करता है। ऐसे जातक को किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, मित्रों के साथ भी बना के रखना चाहिए, मित्र मार वाला काम नहीं करना चाहिए और ऐसे जातक को नैतिक ढंग से धन कमाना नहीं चाहिए। कन्या पूजन करना चाहिए।
माँ भगवती दुर्गा का पूजन करना चाहिए और सबके ऊपर दया करनी चाहिए, मित्रता बना के रखनी चाहिए। इस तरह से guru tritya bhav me अपना शुभ फल दे सकता है। जो जो उपाय बताए हैं उन उपायों को करने से जातक जीवन में तरक्की प्राप्त करेगा। तो ये था तृतीय भाव के guru का क्या प्रभाव होता है जीवन पर। जय श्री कृष्णा, जय श्री राम। अन्य किसी भी प्रकार की आप कोई जानकारी चाहते हैं कुंडली के बारे में तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया गया है, आप मुझे वहाँ संपर्क कर सकते हैं। जय श्री राम।